यूक्रेन पर लगातार बढ़ते रूसी हमलों के बीच खारकीव और कुछ अन्य जगह फंसे भारतीयों के लिए अब रक्षा मंत्रालय ने नई एडवाइजरी जारी की है। इस एडवाइजरी में बताया गया है कि यूक्रेन की सीमा पार करने से पहले तक उन्हें क्या सावधानियां बरतनी होंगी। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ ज्योति शर्मा और आप देख रहे हैं NewsroomPost. पहली बार रक्षा मंत्रालय ने ऐसे मामले में एडवाइजरी जारी की है। इस वीडियो में हम आपको उन्हीं एडवाइजरी के बारे में बताने जा रहे हैं। अगर आपका कोई परिचित या दोस्त यूक्रेन में फंसा हो तो आप उसे इन गाइडलाइंस के बारे में जानकारी दे सकते हैं। सबसे पहले यूक्रेन में फंसे सभी भारतीय 10-10 लोगों का ग्रुप बनाएं। हर ग्रुप का एक संयोजक और एक सह संयोजक होना चाहिए। संयोजक और सह संयोजक ही अधिकारियों से बात करें ताकि बाकी लोगों के मोबाइल की बैटरी बची रहे। भारतीयों के हर समूह या दस्ते के पास लहराने के लिए सफेद झंडा या सफेद कपड़ा होना चाहिए। भोजन का कम से कम इस्तेमाल करें और ग्रुप में साझा करें। भरपेट भोजन करने से बचें। शरीर में पानी की मात्रा को बनाए रखें। पानी को किसी भी सूरत में नष्ट न होने दें। आपात किट बनाएं जिसमें पासपोर्ट, आईडी, दवा, टॉर्च, माचिस, लाइटर, मोमबत्ती, पावर बैंक, कैश, पानी, दस्ताने और गर्म जैकेट हो। खुली जगह या मैदान में हो तो बर्फ पिघाल कर पानी बनाएं। हर हाल में मानसिक रूप से मजबूत रहें और किसी भी दहशत में न आएं। मोबाइल फोन से गैर जरूरी ऐप तुरंत हटा दें। फोन की बैटरी बचाने के लिए कम से कम बात करें और उसकी आवाज को धीमा रखें। बंकर में है तो बार-बार बाहर जाने से बचें और भीड़ वाले इलाकों में ना जाएं। यूक्रेनी सैनिकों या फिर पुलिस के दस्ते की फोटो कतई ना लें। रूसी भाषा में बोलना सीखें कि हम छात्र हैं, हम लड़ाके नहीं हैं, हम भारत से हैं, कृपया हमें नुकसान मत पहुंचाइए। अगर सैनिक या सुरक्षा दस्ता जांच के लिए रोके तो अपना हाथ अचानक जेब में ना डालें। अगर जेब में पासपोर्ट या आईडी है तो उसे मांगा जाता है, तभी जेब की तरफ हाथ बढ़ाएं। खुली जगह पर हों और हमला होने लगे तो पेट के बल लेटकर अपना बैग सिर के ऊपर रख लें। शीशा लगी खिड़कियों और टूटी बिल्डिंगों के पास से बिल्कुल ना गुजरें। तो ये कुछ जरूरी गाइडलाइंस थी जो यूक्रेन में फंसे भारतीयों के लिए जारी की गई हैं। NewsroomPost भी आप सभी दर्शकों से यही अपील करता है कि अगर आपका कोई भी करीबी दोस्त या कोई परिजन यूक्रेन में फंसा है तो उसे ये गाइडलाइंस जरूर बताएं। फिलहाल मेरे साथ इस वीडियो में इतना ही। बने रहिए NewsroomPost पर। नमस्कार।